Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, अगर आपने Smoothening, Rebonding या keratin करवाई हुई है और करवाने के बाद आपके बालों में Shine बिल्कुल ख़त्म हो गई है, तो आपके साथ मैं ऐसे कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे कि आपके बालों में Shine वापस आ सकती है। Smoothening करवाने के बाद बालों में Shine काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। जब हम Smoothening करवाते हैं तो इंस्टेंट हमारे बालों में इतनी अच्छी Shine आ जाती है कि हमारे बाल ऐसे लगता है कि हमेशा हमारे बालों में Shine ऐसे ही रहेगी, बट कुछ दिनों बाद ही शाइनिंग बिल्कुल कम हो जाती है, बाल बिल्कुल रूखे सूखे से लगने लग जाते हैं, स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो जाती है। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे कि आपके बालों में Shine भी वापस आ जाएगी, आपके बाल बिल्कुल लॉन्ग, स्ट्रॉन्ग एंड हेल्दी रहेंगे। तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो गाइज़, अगर आपने Smoothening करवाई है ना, या फिर Rebonding या keratin करवाई है, तो हमारे बालों पर ना काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स का यूज़ किया जाता है। तो ऐसे में ना आपको सीरम का यूज़ ज़रूर करना है। आप कोई भी सीरम का यूज़ कर सकते हैं। मैं यूज़ करती हूँ स्ट्रिक्स का हेयर सीरम, बहुत ही अच्छा वाला सीरम है। आपको ये ब्लू वाली पैकेजिंग लेनी है, जो ब्लू ग्रीन पैकेजिंग है ये वाली लेनी है। इसमें आपको विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करना है। विटामिन ई का कैप्सूल आप ईज़िली लोकल मार्केट स्टोर से बाय कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ये कैप्सूल वर्क करेगा। आपको सीरम में इसको मिक्स करना है। जब आप हेयर वॉश कर लेते हैं ना, तो आफ्टर हेयर वॉश आपको वेट हेयर पर भी सीरम लगाना है, और जब आपके बाल बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे तब भी आपको सीरम में इसको मिक्स करना है। थोड़ा सा आपको सीरम लेना है अपने हाथों पर और इस तरह से आपको इसमें कैप्सूल ऐड करना है। जो विटामिन ई का कैप्सूल है, इसकी दो से तीन ड्रॉप्स ही कैप्सूल में होती हैं, वो सारा आपको लगा लेना है अपने हाथों पर। अच्छी तरह से सीरम को रब करना है, फिर आपको इसे लेंथ पर लगाना स्टार्ट करना है। वेट हेयर पर आप इसे ऐसे लगाइए तो आपके बालों में ना काफ़ी अच्छी Shine आएगी, बालों में टेंगल्स नहीं पड़ेंगे, बाल आपके बिल्कुल सिल्की सॉफ्ट हो जाएंगे। अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो आपके हेयर फॉल भी बिल्कुल नहीं होगा। सबसे पहले आपको इसे लेंथ पर लगाना है, क्योंकि ना जो हमने विटामिन ई का कैप्सूल लगाया है उससे वो एक तरह का ऑयल ही होता है। तो जो अगर आप डायरेक्ट उसे स्कैल्प पर लगा देंगे ना तो आपकी स्कैल्प काफ़ी ज़्यादा ऑयली ऑयली हो जाएगी। इसीलिए आपको सबसे पहले इसे लेंथ पर लगाना है और जितनी भी अमाउंट आपके हाथों में बच जाती है उसे आपको स्कैल्प पर लगाना है। इस तरह से सीरम का यूज़ करना है। आप देख सकते हैं फिंगर्स की हेल्प से अच्छी तरह से, ताकि सारे बालों पर सीरम अच्छी तरह से ऑब्जर्व हो जाए। अगर आप इस तरह से सीरम का यूज़ करेंगे ना तो आपके बालों में Shine भी बरकरार रहेगी, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। Smoothening करवाने के बाद काफ़ी ज़्यादा बाल वीक हो जाते हैं, हेयर फॉल होने लग जाता है। तो सीरम के यूज़ से ना बालों में टेंगल्स भी कम पड़ते हैं, हेयर फॉल कम होता है और बालों में Shine भी आ जाती है।
इसके बाद आपको अच्छी तरह से कॉम्बिंग करनी है। गाइस Smoothening Rebonding या keratin करवाने के बाद ना कुछ दिनों के बाद ही हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई फील होने लग जाते हैं। तो ऐसे में आपको मास्क का यूज़ ज़रूर करना है। एज अ स्पा आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आपको जो मास्क अच्छा लगता है वो मास्क आप यूज़ कर सकते हैं। मैं मैट्रिक्स बायोलॉज का मास्क यूज़ करती हूँ। ये वाला जो मास्क है ना वो ड्राई हेयर के लिए ही है कि अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो रहे हैं तो आप इस मास्क का यूज़ कीजिए। आप इसे एज अ कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर पंद्रह दिनों में एक बार आपको अपने बालों पर स्पा लेनी है अच्छी सी। तो देखिए, इसकी काफ़ी अच्छी हमें क्वांटिटी मिल रही है। आपको इसमें विटामिन ई का कैप्सूल ऐड करना है। जितना आपको अपने हाथों में मास्क की अमाउंट लेनी है, उसमें आप एक विटामिन ई का कैप्सूल ऐड कर लीजिए। इससे भी आपके बालों में काफ़ी अच्छी Shine आएगी। अगर आप ये तरीके अपनाएँगे ना तो आपके बालों में काफ़ी अच्छी Shine रहेगी। Smoothening करवाने के बाद हमें अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी चाहिए, क्योंकि हमारे बालों पर काफ़ी ज़्यादा केमिकल का यूज़ किया जाता है, टूल्स का यूज़ किया जाता है, जिससे कि हमारे बाल उस टाइम तो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं, बट धीरे धीरे हमारे बालों में काफ़ी प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं, जैसे कि हेयर फॉल की प्रॉब्लम या फिर डेंड्रफ की प्रॉब्लम, ड्राई हेयर की प्रॉब्लम। तो ऐसे में आपको अपने बालों की एक्स्ट्रा केयर करनी है। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस अब मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.